Welcome to my student support system. आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं WATERBORNDISEASES के बारे में। ये लेक्चर आप हिंदी में देख रहे हैं, इंग्लिश में इसी लेक्चर को देखने के लिए आप आई बटन पे क्लिक करें, वहां से आपको इंग्लिश लेक्चर का लिंक मिलेगा और आप डायरेक्टली चैनल को भी विजिट कर सकते हैं। WATERBORNDISEASE study करने से पहले हम देखेंगे कि जो WATERPOLLUTION है वो क्या है, क्योंकि WATERPOLLUTION के कारण ही WATERRELATEDDISEASE या WATERBORNDISEASES होती हैं। तो पानी में किसी भी प्रकार की अशुद्धियों का मिलना या मिक्स होना जल प्रदूषण या WATERPOLLUTION कहलाता है। यह प्राकृतिक प्रक्रिया से भी हो सकता है और मानवीय एक्टिविटी या गतिविधियों के कारण भी हो सकता है। प्राकृतिक रूप से अशुद्धियां जो हैं वो इसमें गैसों का मिलना हो सकता है, जैसे nitrogen, carbon dioxide, hydrogen sulphide या कुछ खनिज मिनरल्स भी इसमें ऐड हो सकते हैं और बैक्टीरिया, वायरस यानी जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो भी इसमें ऐड हो सकते हैं। प्राकृतिक रूप से ये इम्प्योरिटीज वर्षा के दौरान जो रेनफॉल होती है उस दौरान हो सकता है, जो ENVIRONMENT में इम्प्योरिटीज हैं वो इसमें ऐड हो जाती हैं। इसके अलावा जब वो फ्लो करता है कैचमेंट एरिया से नदी में, तो वहाँ की मिट्टी में जो भी इम्प्योरिटीज होती हैं वो भी इसमें मिल जाती हैं। जल प्रदूषण का जो सबसे गंभीर हिस्सा है वो है मानव गतिविधियों के कारण होने वाला पॉल्यूशन। शहरीकरण और औद्योगिकीकरण के कारण जो WATERPOLLUTION human activity से हो रहा है वो नेचुरल की बजाय ज़्यादा खतरनाक है और उससे बहुत सारे स्वास्थ्य संबंधी खतरे उत्पन्न होते हैं, जिन्हें हम WATERBORNDISEASE कह सकते हैं। मानव गतिविधियों से जो प्रदूषण होते हैं उनके स्रोत क्या है? सबसे पहला हम लेते हैं सीवेज सिस्टम। तो सीवेज क्या है? मानव मल जो उत्सर्जित अपशिष्ट पदार्थ है वो सीवर में फ्लो करता है और इसमें बहुत सारे डिकम्पोजेबल कार्बनिक पदार्थ, रोगजनक एजेंट, बैक्टीरिया, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं। यदि इस सीवर के जो पानी है, मिक्सचर है, उसको यदि बिना ट्रीट किए यदि नहर में, नदी में छोड़ दिए जाएं या पॉन्ड में मिक्स हो जाएं या जल सप्लाई के साथ टच वो लीक कर जाए जल सप्लाई और वहां से कुछ सीवेज मटेरियल पानी के साथ आ जाए तो बहुत सारा ये पॉल्यूटेड वाटर होगा और बहुत सारी बीमारियां पैदा करेगा। उसके बाद आता है औद्योगिक या व्यापार अपशिष्ट। जो इंडस्ट्री से जो केमिकल्स निकलते हैं वेस्ट के रूप में, वो पानी को प्रदूषित कर सकते हैं। और इस इंडस्ट्रियल वेस्ट को भी यदि प्रॉपर ट्रीटमेंट के बिना नदियों में छोड़ दिया जाता है तो वो गंभीर WATERPOLLUTION करता है और बहुत सारी बीमारियों को जन्म देता है। उसके बाद है पशु गतिविधि। पशु गतिविधि में हम शामिल कर सकते हैं कि जब पशु पानी पीता है या नहा रहे होते हैं वो नदी में, तालाब में, पौंड में, तो उस समय मलमूत्र उसमें उत्सर्जित करते हैं, तो वो भी कुछ पोल्यूशन का कारण बनता है। इसी प्रकार मानव गतिविधि में ये भी शामिल कर सकते हैं कि जो नदी के किनारे जैसे कपड़े धो रहे हैं या नहा रहे हैं, उस दौरान भी जल प्रदूषण होता है। इसके अलावा एक गतिविधि है कृषि, एग्रीकल्चरल पॉल्यूटेंट्स। एग्रीकल्चरल गतिविधियों से जो जल प्रदूषण होता है वो हो सकता है कि जब कीटनाशकों का प्रयोग होता हो, कीटनाशकों का प्रयोग होने से वो कीटनाशक जमीन के साथ ग्राउंड वाटर को या पास में से कोई नदी, नहर, नाले जा रहे हैं उसके अंदर वो मिक्स हो जाता है। और जो केमिकल फर्टिलाइजर्स हैं उनका ओवर यूज भी WATERPOLLUTION को बढ़ावा देता है। अब आते हैं हम WATERBORNDISEASES पर। तो ये जो पॉल्यूशन हमने अभी स्टडी किया, इससे दो टाइप के बीमारियां हो सकती हैं। इन बीमारियों को हम WATERBORNDISEASE या WATERRELATEDDISEASE कहते हैं। तो ये दो टाइप का क्या है, दो टाइप के जो WATERBORNDISEASE है उसको हम ये कह सकते हैं कि एक तो रासायनिक या केमिकल WATERBORNDISEASE होंगी और एक ग्रुप होगा बायोलॉजिकल WATERBORNDISEASE. तो बायोलॉजिकल WATERBORNDISEASE भी आगे डिवाइड की गई है दो पार्ट्स में। पहला तो कि जो इन्फेक्टिव एजेंट है वो खुद पानी के अंदर हो, जैसे बैक्टीरिया, वायरस आदि। यदि वायरस है तो वो VIRAL रोग होंगे, जैसे hepatitis A, hepatitis E, poliomyelitis और रोटा वायरस का इन्फेक्शन। ये VIRAL डिजीज हैं जो प्रदूषित या कंटामिनेटेड वाटर से फैल सकता है। इसी प्रकार जो BACTERIAL रोग हैं, बैक्टीरिया के कारण होंगे, जो पानी में बैक्टीरिया है, प्रेजेंस है उसकी और उसको पी लिया जाए तो। इन रोगों में मुख्य रूप से शामिल होता है हमारे पास typhoid, paratyphoid, bacillary patches, diarrhoea, हैजा और लेप्टोस्पायरोसिस, जिसे हम विल्स डिजीज भी कहते हैं। अब इन डिजीज के बारे में यदि आपको जानना है तो लगभग सभी जो कम्युनिकेबल डिजीज हैं उनको हम स्टडी करने वाले हैं कम्युनिकेबल डिजीज सीरीज के अंदर। तो आप प्ले लिस्ट खोल के उसको देख सकते हैं। इस चैनल में जाके प्ले लिस्ट पे आपको जो कम्युनिकेबल डिजीज प्लेलिस्ट क्लिक करेंगे तो वहाँ सारी जो कम्युनिकेबल डिजीज आएंगी, संक्रामक बीमारी आएंगी, उनको आप स्टडी कर सकते हैं, उनको आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं।
और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि जब भी लेटेस्ट कोई डिजीज या डिसऑर्डर कुछ हम ऐड करें, लेक्चर यदि अपडेट होता है तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिले। ठीक है, और नोटिफिकेशन कब मिलता है? जब आपने बेल आइकन भी प्रेस किया होता है, तो ये ध्यान रखना है। इसके अलावा तीसरा जो ग्रुप है वो है प्रोटोजोअल डिजीज। यदि पानी में प्रोटोजोआज हैं तो बीमारी हो सकती है। उसके अंदर शामिल होते हैं अमीबियासिस और जियार्डियासिस। उसके बाद नेक्स्ट ग्रुप है हेलमिंथ डिसऑर्डर का। हेलमिंथ डिसऑर्डर जो है उनमें राउंड वर्म, पेट के कीड़े जिन्हें हम कहते हैं, थ्रेड वर्म और हाइडेटिड रोग शामिल हैं। इनके वीडियोस भी ऑलरेडी इस चैनल पर अवेलेबल हैं, वहां से आप देख सकते हैं। दूसरा ग्रुप बायोलॉजिकल WATERBORNDISEASE का आता है कि होस्ट, जलीय जो होस्ट है, मेजबान है, वो पानी के अंदर हो। इसमें दो ग्रुप आ सकते हैं, एक तो स्नेल की उपस्थिति और एक साइक्लोप्स की उपस्थिति। यदि स्नेल्स पानी में हैं तो शिस्टोसोमियासिस नामक डिजीज हो सकती है और साइक्लोप्स हैं तो गिनी वर्म या फिश टेप वर्म हो सकता है। उसके बाद आता है केमिकल WATERBORNDISEASE. जैसा हमने अभी स्टडी किया था कि केमिकल जो पोल्यूटेंट्स हैं वो ज़्यादातर औद्योगिक या कृषि अपशिष्टों से आते हैं और उनके कारण बहुत सारी बीमारियां हो सकती हैं। केमिकल प्रदूषकों में शामिल होते हैं detergents, solvents, cyanide, heavy metals, minerals, carbonic acid, nitrogen और विरंजन agent, dyes, pigment, sulphides, ammonia, विषाक्त और जैव रासायनिक यौगिक शामिल होते हैं। इनमें प्रमुख जो बीमारी होती है केमिकल पोल्यूटेंट्स के कारण वो एक फ्लोरोसिस है कि यदि फ्लोराइड की मात्रा ज़्यादा हो तो फ्लोरोसिस हो सकता है। नॉर्मली वैसे फ्लोरोसिस फायदेमंद भी होता है। यदि 1 मिलीग्राम पर लीटर फ्लोराइड है पानी में तो वो आपके डेंटल कैरीज को होने से बचाता है, बट यदि ज़्यादा हो जाए तो डेंटल इनेमल डिस्ट्रॉय भी होने लगता है, जिस प्रॉब्लम को हम फ्लोरोसिस कहते हैं। इसी प्रकार एक डिसऑर्डर है मेथहीमोग्लोबिनीमिया। जब पानी में बहुत ज़्यादा नाइट्रेट होता है तो ये प्रॉब्लम हो सकती है। नॉर्मली यह एक दुर्लभ घटना है, मतलब नॉर्मली ये बीमारी नहीं होती है, बट यदि पानी के अंदर रासायनिक उर्वरक जो केमिकल फर्टिलाइजर्स हैं वो काफ़ी मात्रा में घुले हुए हैं तो ये समस्या उत्पन्न हो सकती है। तो ये सारा एक क्लासिफिकेशन था कि जो WATERPOLLUTION और उनसे होने वाली बीमारियां, जिसे कई बार एग्जाम में आता है हेडिंग के रूप में कि जो WATERBORNDISEASE है उनकी एक लिस्ट बनाओ, तो आपको पता होगा कि ये WATERBORNDISEASE है।
ऐसे ही उपयोगी वीडियोस देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, Facebook page लाइक कर सकते हैं और नोट्स बनाने के लिए BLOGGER विजिट करें mynursingstudents.blogspot.com। Follow कर सकते हैं मुझे ट्विटर पर, इंस्टाग्राम पर और Facebook group nursing notes join कर सकते हैं। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।